दोस्तों आज की वीडियो में बताऊंगा अगर आपको भी वूट एप में प्रॉब्लम आ रही है कि लिखा रहा है सोस एरर 7000 तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्फ करें आज की वीडियो में बताहूंगा तो वीडियो को लाइक चुरूर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें पहुत सारी क्या करने आपने डिवाइस को फ्लाइट मोड ओन कर देने इसको 2 या पानली मिनीट बाद और ओफ करने हैं, तो यह सब करने के बाद हम यहां पर दो SIM card देखेंगे, जिस SIM card पर हमें रिचार्ज करवा होगा, उस पर क्लिक कर देना है, जिसमें मारा इंटरनेट हो पैक होगा, यह सब करने के बाद यहां पर SIM card टाइप का option दिखे रहा है और यहां पर हमें इस पे क्लिक करना है 4G यहां फिर LTE यहां पर select कर लेना है यह सब करने के बाद यहां से back आ जाना है और यहां पर search for network option दिखेगा mobile network पे इस पे click कर देना है इस पे click करने के बाद हमें जो automatically select network option है इसको on कर देना है कभी भी इसको off मत कीजेगा नहीं तो आपको बहुत सारी problem face करने पड़ेगी इसके बाद use port को on कर देना है और make calls using wifi इसको भी on कर देना है यह सब करने के बाद हमें यह से back आना है और device की advanced setting option देखेगा इसको enable कर देना है तो advanced setting वाला option है इस पर जाने के बाद यहां पर data roaming का option देखेगा इस पर click करना है और international roaming को always enable रखना है तो यह सब करने के बाद यहां से back आना है back आने के बाद हमें अपनी device की setting में पापिस फिर से आ जाना है डिवाइस की setting में आने के बाद यहां पर निस्चे scroll down करने पर connection and sharing option देखेगा तो इस पर click करना है और इसके bottom में हमें एक option देखेगा reset wifi mobile network and bluetooth इनको reset कर दीजेगा और एक पार अपने device को restart कीजेगा restart करने के बाद जो भी आपकी problem थी वो बिल्कुल solve हो जाएगी झाल